दोस्तों आज की इस वीडियो में हम comparison करेंगे वीवो V29 स्मार्टफोन को वीवो T2 Pro स्मार्टफोन के साथ में और यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे दोनों स्मार्टफोन की डिस्पले की तो आपको बता दू की वीवो V29 के अंदर हमें 6.78 इंचिस की 1.5K वाली Curved AMOLED डिस्पले दी गई है जो की 120Hz के रिफ्रेश रेट को स्पोर्ट करती है और वहीं दूसरी तरफ वीवो T2 Pro के अंदर हमें 6.78 इंचिस की Full HD Plus Curved AMOLED डिस्पले दी गई है जो की 120Hz के रिफ्रेश रेट को स्पोर्ट करती है यानि की दोस्तो डिस्पले आपर भई कंटेंड वोचिंग के साफ से ना दोनों स्मार्टफोन की एकदम बढ़िया वाली है क्योंकि दोनों फोन के अंदर हमें Curved AMOLED पैनल मिल रहा भी अच्छी बात है एकदम बढ़िया वाली कंटेंड वोचिंग आपको करवा देगा लेकिन दोस्तों अगर आपको और भी ज्यादा अच्छी कंटेंड वोचिंग करनी है ना भई तब आप यहाँ पर डेफिनेटली वीवोवी 29 की तरफ ही जरूर सजाईए क्योंकि इस फोन के अंदर हमें 1.5 के वाली डिस्प्लेय मिल रही है अच्छी बात है अपरेटिंग सिस्टम के अगर हम बात करें तो दोनों फोन्स यहाँ पर आपको देखने को मिली जाएंगे इस चीज का अब ध्यान रखेगा और चिपसेट के अगर हम बात करें तो वीवोवी 29 के अंदर हमें स्नैप ड्रैगन 778G 5G चिपसेट दिया गया है जो कि 6 नैनो मीटर टेकनोलजी पर बेस्ट है वहीं दूसरी तरफ वीवो टी टी प्रो के अंदर हमें डायमन सिटी 7200 5G चिपसेट दिया गया है जो कि 4 नैनो मीटर टेकनोलजी पर बेस्ट है और आपको बता दो दोस्तों यह जो दोनों चिपसेट है न भई दे टू डे परफोर्मेंस और गेमिंग के मामले में एकदम बढ़िया है लेकिन अगर आपको और भी जादा अच्छा अली गेमिंग करनी है न भई दूसरी तरफ वीव़ T2 Pro के बैक में ज्यूल केमरा का सेटब दिया गया है और सबसे पहले हम बात करेंगे वीव़ V29 की तो इस फ़ोन का मेंन कैमरा है 50 Megapixel का Ultra Wide Camera है 8 Megapixel का और जो Macro Camera वो है 2 Megapixel का वहीं दूसरी तरफ Vivo T2 Pro का Main Camera है 64 Megapixel का Depth Camera है 2 Megapixel का और आपको बता दो दोस्तो Vivo T2 Pro का जो Main Camera ना भई 64 Megapixel का भई एकदम बड़ी आली फोटोद आपकी क्लिक कर देगा उसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी लेकिन यार जो उसका दूसरा कैमरा है ना 2 Megapixel का Depth Camera भई सिरफ और सिरफ यूजलस कैमरा इसका कोई फाइदा नहीं है इसलिए दोस्तों अगर आपको ओवरोल फोन से यह भई एकदम कैमरा सेंटरिंग भई डैफिनेटली आप यहां पर Vivo V29 की तरफ ही जरूर से जाईए क्योंकि इसका जो मेन कैमरा है ना पचास Megapixel का भई काफी बढ़िया तरीके से उप्तिमाइस किया गया यार कैमरा सेंपल्स आप स्क्रीन के ओपर देखी पारे हैं किस फोन ने डिटेलिंग सो कितनी बड़िया तरीके से कैप्चर किया है और maximum वीडियो रिकोडिंग के अगर हम बात करें तो दोनों फोन्स के बैक कैमरा से या maximum 4K तक वीडियो रिकोडिंग कर सकते हैं साथ ही वीडियो स्टेबलाइजेशन के लिए दोनों स्मार्टफोन से यहाँ पर OIS प्लस EIS टेकनोलजी को भी स्पोर्ट करते हैं। फ्रेंट कैमरा की अगर हम बात करें तो Vivo V29 के फ्रेंट में 50MP का सेलफी कैमरा दिया गया है जिससे हम एक्सिम 4K तक वीडियो रिकोडिंग कर सकते हैं। वही दूसरी तरफ Vivo T2 Pro के फ्रेंट में 16MP का सेलफी कैमरा दिया गया है जिससे हम एक्सिम 1080 पिक्सल तक वीडियो रिकोडिंग कर सकते हैं। वैसे तो दोस्तों सेलफी फोटो के मामले में Vivo T2 Pro भी यहाँ पर काफी अदब बढ़िया है लेकिन अगर आपको बिलकुल नेक्स लेवल वाली सेलफी फोटो क्लिक करनी है साथ ही साथ अगर आपको 4K में वीडियो भी बनानी है भाई डेफिनेटल आप यहाँ पर Vivo V29 क की तरफ ही जरूर से जाईए क्योंकि सचमयार जोसका सेलफी कैमरा न एकदम नेक्स लेवल फोटो क्लिक कर देता है और बैटरी डिपार्टमेंट के अगर हम बात करें तो दोनों फोन्स के अंदर हमें 400 mAh की बैटरी दी गई है और अगर हम बात करें आप जाए न भाई डेफी नेटली आप यहां पर वीवो वीटवन्टीनाइन की तरफ ही जरूर से जाईए और नेटफर कनेक्टिविटी के अगर हम बात करें तो दोनों फोन्स यहां पर ट्रूली 5G कनेक्टिविटी के साथ में आते हैं 3.5 mm जैक हमें दोनों फोन्स में से किस प्लस फेस अनलोग भी देखने को मिल जाता है और अब लास्ट में हम बात करते हैं दोनों फोन्स की प्राइजिंग की तो आपको बता दू कि वीवो वी 29 स्मार्टफोन के 8 प्लस 256 बी वेरियंट की अप्रोक्स प्राइजिंग है 34,000 पे वहीं दूसरी तरफ वीवो T2 प् प्राइजिंग है 25,000 पे और दोस्तो जो प्राइजिंग है न भी वो ओफर्स के अकोर्डिंग उपर नीचे होती रहती है तो इस चीज़ का आप ध्यान रखेगा और अगर मैं हाँ पर अपना पॉन्ट फे दोना भी इन दोनों स्मार्टफोन के लिए तो देखी दोस्तो अगर आपका बजट है भाई 25,000 पे तक का और उसमें अगर आपको अवरॉल एक दम बड़िया फोन चाहिए जहाँ पर आप बड़िया वाली गेमिंग भी कर पाओ तब आप यहाँ पर डेफिनेटली वीवो टी टू प्रो की तरफ ही जरूर से जाईए लेकिन भाई दूस दूसरी तरह दोस्तों गर आपकी मेन रिक्वार्मेंट भाई कैमरा है ना सिरफ और सिरफ कैमरा तब आप यहाँ पर डेफिनेटली वीवो ट्वंटी नाइन की तरफ ही जरूर से जाईए तो बस दोस्तों यही तिमेरे कुछ अनेस्ट अपिनियन्स इन दोनो स्मार्टफो क्या है